त्रिकोन आसन इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर यानी हाथ, पैर और रीड की हट्टी एक त्रिकोन का आकार ले लेते हैं तो इस आसन को करने के लिए आप सीधे खड़े हो जाएं अब अपने पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाएं धीरे धीरे अपने हाथों को उपर उठाएं ताकि वो आपके दोनों कंधों की सीध में आ जाएं सुनिश्चित करें कि हाथ एकदम सीधे और एक स्तर पर हो उपर नीचे या आगे पीछे नहीं अपने बाये पैर के पंजे को सीधा रखते हुए अपने दाहिने पैर के पंजे को 90 डिगरी घुमाएं अब एक लंबी गहरी सांस ले और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाए दाहिनी हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें और अपने बाये हाथ को ऊपर आस्मान की ओर उठा ले हो सकता है आप में से कुछ अपने हाथ को अपनी एडी तक ना पहुँचा पा रहे हों तो ऐसे में अपने हाथ को वही तक ले जाईए जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुँच सके इस थिती में कुछ देर आराम से रहें सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए वापस उपर की ओर आईए और अपने दाहिने पैर को सीधे कर लीजिए अब अपने बाय पैर के पंजे को घुमाए और दुबारा यही आसन अपनी बाई तरफ से दोराए यह आसन जितना सरल है उतना ही उपयोगी भी है यह आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है और आपको चप्टे तल्वों यानी फ्लैट फूट की समझ्या से भी बचाता है जंगाओं, कंधों, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचीला बनाता है लेकिन अगर आपको गर्दन या पीठ पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या साइटिका जैसे पिड़ाएं हैं तो कृपया इस आसन को ना करें जब आप लंबी गहरी सांसें लेते और छोड़ते हैं तो यह आपके मानसिक तनाव और चिंता का भी निवारन करता है